आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। कभी-कभी भक्त निराश होके, कभी-कभी साधक निराश होके अपने मन में ये सोचने लगते हैं कि भगवान दुख क्यों देते हैं, क्या भगवान खुद से चाहते हैं कि हमारे भक्त दुखी रहें या नहीं। इस बारे में मैं पूरी बात आप सभी को बताने वाला हूं, बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनिएगा। भगवान दुख नहीं देते हैं, बल्कि दुख निवारण का उपाय करते हैं, परंतु अपनी नासमझी के कारण हम उनको दुख मानने लगते हैं। भगवान करुणामयी माता के सदृश स्वभाव से ही दयालु हैं। जैसे माता को अपने बालक पर सहज स्नेह होता है, उसी प्रकार भगवान हम सब पर स्वभावतः स्नेह रखते हैं। बालक इच्छा अनुसार घूमता हुआ अपने अंगों में मल कीचड़ आदि लगा लेता है और उसे धोना भी नहीं चाहता। दयामयी जननी यानी उस बालक की माता बालक के हित के लिए उसकी इच्छा के विपरीत उसे ठंडे जल से नहलाती है। बालक रोता है, चिल्लाता है और मन ही मन समझता है कि माँ उसे दुख दे रही है, परंतु बात ऐसी नहीं है। माता उसे सुखी और स्वस्थ बने रहने के लिए ही वह क्षणिक कष्ट यानी कुछ समय के लिए भले कष्ट हो लेकिन उसको स्वीकार कराती हैं। इस प्रकार जीव भी भगवान का बालक है, वह स्वरूप से शुद्ध है, फिर भी अज्ञानी शिशु की भांति पाप पक में लिप्त हो जाता है। भगवान माता की भांति सहज स्नेह के कारण उसे इस पाप ताप से मुक्ति कराने का यत्न करते हैं। यानी भगवान हम सभी को सहज स्नेह से हमें पाप और ताप के भवमंडल से मुक्ति करने का पूरा प्रयत्न करते हैं, यानी पूर्ण कोशिश करते हैं कि उसके भगत, उनके भक्त को जो है इस भवमंडल से मुक्ति प्राप्त हो सके। भगवान स्वयं चाहते हैं। जीव उस प्रयास का रहस्य ना समझकर भगवान को निष्ठुर बताता है और उन्हें दुख देने वाला मानता है। यानी जैसे हम लोग प्राणी हैं, मनुष्य हैं, भगवान की इस प्रयास को हम लोग ना समझकर कि भगवान भले ही थोड़ी सी कष्ट दे रहे हैं लेकिन उसके आगे बहुत ही बड़ा सुख हम लोग को मिलने वाला है, यह ना जानते हुए हम अपने मन में ये सोचने लगते हैं कि भगवान बड़े निष्ठुर है और हम उन्हें दुख देने वाला मानने लगते हैं। कई भक्त तो ये भी कहते हैं कि अगर भगवान अगर सच में दयालु होते तो अपने भक्त को कभी दुखी नहीं देखते या दुख नहीं देते, चाहे मेरे साथ ये घटना नहीं होती तो मेरे भाई, मेरे बंधु, मैं आप सभी को बता दूं कि भगवान जितना प्रेम आपसे, मनुष्य से, सारे जीव जंतु से जितना प्रेम करते हैं, उतना अपने स्वयं के माता पिता भी नहीं कर सकते। बस आपके मानने या ना मानने वाली बात है। अगर आप नासमझी से बात करें तो बात ही अलग है। वैसे तो भगवान के अंदर जितना प्रेम है, जितना करुणा है, उतनी करुणा किसी के अंदर नहीं हो सकती है। इसी के लिए कहा जाता है ना, करुणामयी होती है माता रानी। परम पिता परमेश्वर इसी के लिए नहीं कहलाते हैं क्योंकि वो परम पिता है, सबके पिता है। जगत जननी माता यानी आदि शक्ति जगदम्बा, यानी वो जगत की जननी है। मैं आप सभी को बता दूं, जो घाव सारे शरीर में जहर फैलाता हो उसको चीर डालने में ही शरीर का हित है, सहलाने में नहीं। इसी प्रकार पाप रूपी मैल को धोने या अघ रूपी घाव को घातक प्रभाव मिटाने के लिए जीव को क्षणिक दुख रूपी उपचार स्वीकार ही करना चाहिए। यानी कोई घाव है जो आपको अत्यधिक भविष्य में कष्ट देने वाले हैं, दुख देने वाले हैं, चाहे वो गंभीर बीमारी में तब्दील होने वाला है, तो उसका उपचार आपको स्वीकार करना ही चाहिए और इसमें भगवान की परम दया मानकर प्रसन्न होना चाहिए। यानी अगर आपको कोई गंभीर बीमारी अगर पड़ जाए, चाहे कोई एक्सीडेंट हो जाए, चाहे कोई चोट इत्यादि लग जाए, तो भले ही कुछ मात्र के लिए कष्ट हो, जैसे मान लीजिए ऑपरेशन के दौरान कुछ मात्र के लिए कष्ट होता है, कुछ दिनों की तकलीफ होती है, लेकिन आप उसे जड़ से उस रोग को, उस बीमारी को, उस दिक्कत को खत्म कर देते हैं तो वो कष्ट कुछ समय के लिए होता है। लेकिन हम लोग फिर भी ये सोचने लगते हैं कि अगर भगवान होते अगर सच में तो हमारे साथ ये सारी घटना नहीं होती। तो आप इस तरह नासमझी वाली बात ना करें। परमात्मा है, माता रानी है, जगत में सारे देवी देवता हैं, आप जो है उनसे कभी निराश ना हो। जन्म देने वाली माता जब तक बच्चा रोता नहीं है तब तक माँ दूध नहीं देती है, जब तक बालक खेलता है तब तक भी माता ध्यान नहीं देती जब तक वो रोए ना। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, भगवान एक ऐसे मित्र हैं, एक ऐसे साथी हैं और एक ऐसा रिश्ता है भगवान का जो अपने भक्त को एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ते। एक पल की बात मैं कह रहा हूँ, सोचिए, एक पल के लिए अकेला नहीं छोड़ते। भले आपको महसूस ना हो वो बात अलग है, लेकिन कोई भक्त अकेला नहीं होता। वो भले शमशान में बैठा हो, चाहे पर्वत पे बैठा हो और चाहे वो जमीन के अंदर बैठा हो, तपस्या कर रहा हो, लेकिन भगवान उनका साथ कभी नहीं छोड़ते। हर पल उनके साथ रहते हैं। प्रत्यक्ष रूप में दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन जो साधक अपनी साधना को लगभग पूरा कर चुके रहते हैं उन्हें आभास होता है। इसी के लिए भगवान को कभी भी दोषी ना ठहराएं। भगवान को बहुत ही स्नेह के साथ, बहुत ही श्रद्धा के साथ, बहुत ही विश्वास के साथ, बहुत ही आदर के साथ उनकी आराधना करनी चाहिए, उनकी साधना करनी चाहिए। उनकी भक्ति में आप अपना तन मन धन सब कुछ लगा देना चाहिए। परमात्मा प्राप्ति इतनी आसान नहीं है, भगवान को पाना जितना ही कठिन है उतना ही सरल है। इसी के लिए आप जो है प्रेम पूर्वक भगवान की भक्ति करें और परमात्मा को प्राप्त करने में अपना जीवन को लगाएं, ताकि आपको किसी और योनि में जन्म ना लेना पड़े और इस जन्म जन्मांतर के भवबंध से छुटकारा मिल सके। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद। जय माता दी।